दुसकार दुस्तों फिर से आप सभी के लिए एक और नई अपडेट है रेलवे की तैयारी कर रहे है युवाओं के लिए एक और अच्छी खबर आचुकी है करीबन हजारों पदों पे वेकेंसीज हैं जैसे की लोको पाइलेट की बात की गई थी काफ़ी टाइम पहलें लोको पाइलेट के अंदर काफ़ी अच्छी वेकेंसीज देखने को मिली थी और उनकी वेकेंसीज का फोम अभी भी चल रहा है अगर आप लोगों ने अभी तक भी फोम सम्मिट नहीं करवाया तो करवा सकते हैं अब मैं आज की वेकेंसी के बात को तो रेलवे भरती बोर्ड दोहजार चोईस ने हाली में आरार भी जेई नोटरिकेशन जारी किया गया है जिसमें करीबन 7,951 पदों पे वेकेंसीज निकाली है जिसमें जूनियर इंजिनेरिंग से लेके कई ऐसे पद देखने को मिलेंगे जो आप लोग आवे दिन कर सकते हैं सबसे चीबात है कि यह भारत की सभी बोडों से निकाले हुई है सबी जोन से निकले हुए रिक्यूरिमेंट है जिसमें महिला और फिमिल दोनों ही अपलाई कर सकते हैं एक सोट नौटरिपिकेशन जारी हुआ है जिसका 372,001 से लेके 298,2024 तक फोम की जानकारी दे रखिया है और डिटील्स दे रखिये किस तरीके से आप लोगों को फोम सम्मीट करवाना है तो आज मैं इसी के बारे में बात करूँगा कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं इसकी पर्सनल ही जानकारी ले सकते हैं और नए विद्धारती हैं तो इसकी अपडेट लेने के लिए आप हमारी चैनल को सस्क्राइब भी कर सकते हैं तो देखेगा रेलवे ओफ इंडियन मिनिस्टर यानि की रेलवे ओफ मिनिस्टर ओफ रेलवे जिसके अनुसार रेलवे रेकूर्मेंट बोर्ड यानि की RRBS के तैत एक Central Employment Notification जारी किया गया है रेकूर्मेंट है इंजिनेरिंग जिसके अनुसार जूनियर इंजिनेरिंग के अनुसार पोस्ट को रेकूर किया गया है इसमें Chemical Supervisor कई ऐसे पोस्ट हैं जो आप लोगों को देखना होगा देखेगा आविदन की Opening की डीट बात के जाये तो 37-2024 से Closing डीट अगस तक रहने वाली है यानि कि 30 अगस तक आप लोग अपलाई कर देंगे आज 30 हो चुकी है तो अभी भी आपको पास टाइम है इसको जानने के लिए इसका अभी पूरा एक Notification जा रही होगे Short Notification है जिसमें डिटियल्स दे रखी है Chemical Supervisor की बात करें Level 7 के अनुसार 45,000 रुपे सेलरी होगी 18-37 वज 7,934 वेकेंसिज इसमें दे रखी है अगर Chemical Supervisor के लिए 17 वेकेंसिज जोन है गौरकपूर और Total वेकेंसिज की बात करें 7,934 अलग-अलग जोन के अनुसार और यह Old Indian जोन के अनुसार रिक्यूर किया गया है यहाँ पे Education Qualification के बात करें Difference Education Qualification के अनुसार यहाँ पे Post Force और यहाँ पे CEN के अनुसार और Notification या फिर इसकी Conditions रिक्यूर की गी है आपको बता दें जे Closing Date से पहले आप लोगों का Pass होना जरूरी है या Result आना हो वो भी होना जरूरी है पूरे एक Qualification का Certificate होना जरूरी है तब ही आप लोग समिट करवा पाएंगे जैसे कि बात करें इसमें BE, BTEC वाले और डिप्लोमा ले विद्धारती ही अपलाई कर पाएंगे जिनके पास एक टेक्नी सेंस पोस्ट के अनुसार Qualification होगी इसके बाद आप लोगों को बता दें कि आप फोर्म बहने के बाद Return Test होगा फिर उसके बाद मेडिकल होगा मेडिकल के बाद में आप लोग को इसका रीमार्क वगरा verification वगरा सब कुछ होने के बाद आप लोगों को जोइनिंग मिलने वाली है इसमें रिजर्वेशन की सुविदा की बात करें SC ST OBC EWS कंडिडिट को यहां पर रिजर्वेशन की सुविदा भी मिलेगी यह बागी डिटेल्स आप लोगों को जब देखने को मिलेगी जब इसका ओफिसली साइट का जो विग्यापन जारी होगा तब अब इमें बात करूं इसके मोस्ट लिए जिसे पहले एक्जाम फोर्म की डेडा पोस्ट की बात कर लिए अपने और फिर उसके बाद में एक्जाम होगा फिर मेडिकल होगा फिर डॉकुमेंस वरिफिकेशन होगा अब इसमें ओनलाइन इसका एक्जाम होगा जो दो स्टेप में होगा पस्ट और ये भी उनके लिए हैं अब जोन्स के बात करें देखेगा आप किस जोन्स से लगाना चाहते हैं जिसे हमदबाद, अजमेर, बैंगलोरू, बोपाल, बोनेश्वर, राची, सिकंद्राबाद, शिलियूरी ये जोन्स है तो आप किस जोन्स में लगाएंगे तो आप लोग यहा आप लोग देख सकते हैं और आप लोग को किसका लिंक नीचे दिया जाएगा ताकि आप लोग इसकी पूरी जानकरी ले सके तो गैज एक छोटी से अपडेटी रेल्वे को लेके खासकर वो जो रेल्वे की त्यारी करें उनको वीडियो जरूर चेर करें आज के इतना ही न